आम आदमी पार्टी के लिए बेहत खास है क्योंकि दिली नगर निगम सुनाव के असी दन बाद मेर सुनाव की वोटिंग में आम आदमी पार्टी ने बीजेपी को हरा कर मेर पत जीत लिया है इस वोटिंग में आम आदमी पार्टी की प्रत्याशी शेली ओबरोई को 150 वोट मिले जबकि बीजेपी उमीदवार रेखा गुपता को 166 वोट मिले इस तरह से शेली ओबरोई ने बीजेपी प्रत्याशी को 34 वोटों से हरा कर मेर का चुनाव जीत लिया आम आदमी पार्टी ने मेर ही नहीं डेपटी मेर का चुनाव भीया असानी से जीत लिया उसके उमीदवार आले मुहम्मद खान ने बीजेपी के कमल बागरी को खराया मुंबई में रमायड के प्रसंगों को एकलाकार ने खास तरीके से पेश किया है इन दौर में रहने वाले आटिस्ट इश्वरी रावल रमायड के महतपोर प्रसंगों को रंगों के जरी कैनवास पर उतारा है रमायड पर इनके इस खास पेंटिंग्स की तो प्रदर्शनी जहांगीर आर्ट गैलरी में लगाई गई है इस एग्जिबिशन में रमायड के अलग अलग प्रसंगों की बारफ पैंटिंग्स लगाई गई है प्रदर्शनी में हनुमान जी के लंका जाने से लेकर राम जी के वनवास जाने और राम जी के बारात तक का वरण आकर्शक रंगों के माध्यम से पेश किया गया है इस प्रदर्शने की सबसे खास बात यह है कि इन सबी तस्वीरों को इश्वरी ने बेहत बारिकी से बनाया है और इन्हें बनाने में उन्हें तकरीवन चार साल का समय लगा है इश्वरी की इस प्रस्तूती को कला जगत में सराहना मिल रही है प्रभु शीराम की नगरी आयोध्या में एक तरफ जहां भब्यराम मंदिर आकार ले रहा है तो वहीं दूसरी तरफ शद्धालूओं के जल्दी क्रूज की विसुविधा मिलने वाली है आयोध्या में डवल डेगर क्रूज की निर्माड का काम भी शुरू हो चुका है ऐसे में शद्धालूओं के लिए ये बड़ा तौफा है जहां भख्त आपने आराध के दर्शन के साथ साथ गुपतार घार से लेकर नया घार कर क्रूज से सर्यो विहार का आनन्द ले सकेंगे इसके साथ गुरूज में रामायर से जोड़े चलचितर के साथ भजन भी सुनने का शद्धालूओं को मौका मिलेगा बता दे कि ये डवल डेकर क्रूज पूरी तरह से सोलर पैनल से संचालित होगा क्रूज में एक बार में करेब सो लोगों के बैठने का बेंतिजाम होगा ख़बर है कि शद्धालों के लिए क्रूज की सुवधा इस साल दिवाली तर शुरू हो सकती है बनारस में दिनों सौंदर्य करण का काम जोरों पर है हो भी क्यों ना क्योंकि यहां विश्व की सबसे मजबूत एकॉनमी वाले तीस देशों के डेलिगेट्स जो आने वाले और ये तैयारियां उनी के स्वागत में की जा रही अपरेल से अगस तक G20 की पांच बैट के वारानती में होनी मेहमानों के ठैरने का इंतरजाम बनारस के केंटूनमेंट इरिया के होटर्स में किया जा रहा है लेहादा यहां के एलागों को खास्तोर पर चमकाने का काम किया जा रहा है बनारस के सौंदरे करण के लिए यहां के कुल 40 सड़कों को चिनित किया गया है इन सड़कों की मरम्मध, इंटरलॉकिंग और चौडी करण का काम तेजी से किया जा रहा है और इस तरह G20 मेहमानों के लिए सज रही है, सभर रही है काश उशप लगा रहे ये हैं धर्मचन जिनकी उम्र 86 साल है जिस उम्र में लोग बेट पकड़ लेते हैं उस उम्र में भी धर्मचन पूरी तरफ हिट है, तंदरुस्त है उन्हें ना कोई बिमारी है और ना ही वे थके हैं बलकि धर्मचन तो इस उम्र में खेलों में जंडे गाड रहे हैं धर्मचन ने हाली में कुरुशेत्र में हुई चौथी नेशनल मास्टर्स एथलेटिक्स चेंपियंशिप में तीन मेडल जीत करना सिर्फ करनाल का बलकि पूरे हरियाडा का नाम चमकाया है धर्मचन युवाओं को सेहत का ख्याल रखने के लिए खेलने की सला दे रहे हैं धर्मचन चन्द के जैसे और भी बुजुर्ग जिन्होंने खेलों में हरियाडा की जंडे बुलंद किये हैं उम्र के अंतिम पड़ाओं में जिस समय बुजुर्ग ठक हार कर विस्तर पर पड़े रहते हैं उस उम्र में बुजुर्गों का फिट रहना काबिले तारीख में ओने लगा था आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी ये आवाज, ये अंदाज, ये साथगी अब सोशल मीडिया की नई संसनी है ये बिहार के समस्तिपूर के रहने वाले अमरजीत जैकर है बड़े-बड़े सितारे अमरजीत के इस आवाज के मुरीद हो गए है अमरजीत के चाहने वालों की फेहरिस्त लंबी है तफसील से बताएंगे, पहले अमरजीत की सुरीली आवाज सुनी इस वाइरल वीडियो में अमरजीत खेत में गाना गाते दिख रही है उनके हाथ में एक टूथ ब्रश है, आसपास कुछ बच्चे भी खेलते नजर आ रहे है जैसे ही ये वीडियो सोशल मेडिया पर आया, बड़े-बड़े सितारों ने अमरजीत की दिल फूर कर तारिफ की अभिनिता सोनुसूद ने अमरजीत का वीडियो ट्वीट करते हुए लेखा एक बिहारी सौ पर भारी सोनुसूद ने महच शब्दों के जरिये अमरजीत का होसला नहीं बढ़ाया खबर ये भी है कि उन्होंने अमरजीत को मुंबई बुलाया अपने शावरे और अदम साहस के दम पर देश के लिए मर मिटने वाले वीड जवानों के सम्मान में असम के जोर हाट में अलंकरट समारों का आयोजन किया गया भारती सेना ने पूरे देश खास कर उत्तर पुर्व शेतर में शांती बनाये रखने में उल्लेखनी और एहम योगदान देने वाले वीरों का सम्मान किया इस कारिकरम में थल सेना की पूरवी कमान के जनरल कमांडिंग इंचीप लेफिनेंट जनरल राडा परताब कलितान अधिकारियों और जवानों को वीरता और विशिष्ट पुरसकार से नवाचा इस साल बारा अधिकारी एक जूनियर कमिशन अधिकारी और बारत दूसरे रेंग के अधिकारियों को एक युद्ध सेवा पदक 18 वीरता और एक विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है इस दोरान जोरहाट इस्टेडियम में ही अपनी सेना को जाने नाम से एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया जिसमें कई तरह के सोदेशी हत्यारों का प्रदर्शन किया गया इस प्रदर्शनी का मक्सट जोरहाट के वाओं और स्कूली बच्चों को सवशेष्टर बलों के प्रति उस्साहिद करना था ताकि वो आगे चल कर सेना को जोईन करें